क्रिकेट के दुनिया से इस वब एक बड़ी खबर आ रही है टीम इंडिया के क्रिकेटर श्रेयर साइयर की लंड़न में सर्जरी हुई है और अच्छी बात ये है कि सर्जरी करने वाले डॉक्टर्स ने श्रेयर की सर्जरी को सफल बताया है आपका बता दें कि कई महीनों से श्रेय सायर अपनी पीट की चोट से परिशान थे और अब इस सर्जरी के बाद उन्हें करीब तीन महीने तक क्रिकेट की पिच से दूर रहना होगा श्रेय सायर ने उस्ट्रिलिय के खिलाव बॉडर गास के टेश सीरीज में अपना आखरी इंटरनाशनल मैच खेला था इसी चोट के चलते श्रेयस आई पे सीजन 16 से भी बाहर हो चुके हैं इसके लावा अब श्रेय सायर 7 जून से लंडन में होने वाले डब्लूटीसी फाइनल में भी हिस्सा नहीं ले पाएंगे हलाकि श्रेय सायर के वर्ल कप 2023 से पहले फिट होने की पूरी उमीद है 2023 वर्ल कप इसी साल अक्टूबर महीने में खेला जाएगा सबसे पहले मिलेगी क्रिकेट की हर खबर कॉन्टूवर्सी और इंसाइड स्टोरी पर भी होती है हमारी नजर क्रिकेटर्स की परस्नल लाइफ से लेकर इंट्रिव्यूस तक हम रखते हैं आपको हमेशा अपडेश इसलिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें और अगर आप हमें फेस्बुक कर देख रहे हैं तुम्हारे फेस्बुक पेज को भी पॉलो कर सकते हैं क्योंकि क्रिकेट का मतलब है न्यूस 24 तो